विद्यार्थियों नमस्कार। एजुकेशन स्कूल यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। हम reasoning में पढ़ रहे थे calendar. calendar में हमने छह पार्ट पहले पढ़ लिए हैं। अब सातवां पार्ट में क्या पढ़ेंगे? वर्ष के समान पंचांग ज्ञात करना, यानी 2013 जैसा समान calendar कब होगा, 2015 जैसा समान calendar कब होगा, इसको कैसे निकालेंगे। देखो भाई, जैसे मान लो पेपर में आपके आ गया वर्ष 2014 जैसा समान calendar आगे कब आएगा, तो कैसे निकालेंगे। देखो निकालने का तरीका बिल्कुल आसान है भाई, ध्यान रखना। साधारण वर्ष में मैंने बताया था वर्ष यानी साधारण वर्ष, और दूसरा है लीप वर्ष। साधारण वर्ष में 365 दिन, लीप वर्ष में 366 दिन। इसको लीप वर्ष या अधिवर्ष बोलते हैं भाई। सप्ताह बनाते हैं तो इसमें बावन सप्ताह और एक दिन अतिरिक्त बचता है। इसमें बावन सप्ताह और दो दिन अतिरिक्त बचता है भाई। ये जो अतिरिक्त दिन बचते हैं इसके आधार पे ही हम निकालेंगे। देखो कैसे निकलेगा। तो साधारण वर्ष में एक दिन अतिरिक्त और लीप वर्ष में दो दिन अतिरिक्त होते हैं भाई, ठीक है, यानी विषम दिन। तो कोई भी गणना करते हैं, जैसे लीप वर्ष में साधारण वर्ष में एक दिन अतिरिक्त, फिर एक, फिर एक, फिर लीप आ जाता है भाई दो, ठीक है, फिर साधारण वर्ष एक, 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 फिर लीप वर्ष, ऐसे चलता रहता है भाई, एक, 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 दो, एक, एक, दो, ठीक है, इस तरह चलता रहता है। तो देखो इसमें यदि लीप वर्ष के बाद पहला वर्ष हो, यानी यहाँ, यहाँ लीप वर्ष था ना भाई, यहाँ लीप था, लीप के बाद साधारण में एक बचा, फिर एक, फिर एक, फिर लीप आ गया, इसमें दो बचे। यदि लीप वर्ष के बाद पहला वर्ष हो तो उस जैसा समान calendar कितने वर्ष में आएगा। तो देखो यहाँ दिन बचेगा अतिरिक्त एक, क्योंकि लीप वर्ष के बाद पहला साल है, ये साधारण वर्ष है ना, ये साधारण, फिर ये भी साधारण वर्ष, फिर ये भी साधारण वर्ष, फिर ये लीप वर्ष। इसमें एक दिन जुड़ते जाएंगे, एक और एक दो और एक तीन, दो पाँच, छः और सात, यानी यहाँ तक सप्ताह कंप्लीट हो गए भाई। एक दो तीन दो पाँच छः और सात, इन सात दिन का पूरा एक सप्ताह बन जाएगा। तो अगला वर्ष सेम calendar जो है पहले है ऐसे ही आएगा। देखो तो एक दो एक दो तीन चार पाँच और छः, इन छः वर्ष बाद calendar फिर रिपीट होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे शून्य हो गए ना, क्योंकि विषम दिन सात हो गए और सात का एक सप्ताह बन जाएगा। यानी यहाँ पे था एक दो तीन चार पाँच और छः, यानी अगला वर्ष जो आएगा ना वो calendar सेम इस जैसा होगा। ठीक है भाई। यानी यदि लीप वर्ष के बाद वर्ष के बाद पहला वर्ष हो, पहला वर्ष हो तो उसमें कितना जोड़ते हैं भाई हम, एक दो तीन चार पाँच और छः, यानी प्लस छः कर देते हैं। ठीक है, यानी छः वर्ष जोड़ देते हैं। जैसे दो हज़ार बारह लीप वर्ष है तो लीप वर्ष के बाद पहला वर्ष कौन सा आएगा, दो हज़ार तेरह। अब पूछे कोई दो हज़ार तेरह जैसा समान calendar आगे कब आएगा, तो क्या करेंगे, प्लस छः इसमें जोड़ देंगे, छः छः जोड़ेंगे तो तेरह और छः उन्नीस, तो दो हज़ार तेरह और दो हज़ार उन्नीस का calendar पूरा बिल्कुल सेम होगा। ठीक है भाई। फिर लीप वर्ष के बाद दूसरा वर्ष हो, जैसे इसका निकालना हो हमें, तो क्या करेंगे, देखो एक दो दो चार पाँच छः सात, भाई यहाँ पे सात हो गया तो एक सप्ताह बना लेंगे। लेकिन क्या है, अगला वर्ष लीप है और ये वर्ष कौन सा था, साधारण, तो इससे मैच नहीं करेगा ना, क्योंकि अट्ठाईस फरवरी के बाद आगे बदल जाएगा। भाई अट्ठाईस फरवरी तक तो मैच कर लेगा, लेकिन इसमें उनतीस फरवरी आएगा तो फिर ये मैच आगे नहीं करेगा। इसलिए साधारण का calendar साधारण वर्ष से ही मैच करेगा। तो देखो फिर दोबारा फिर आगे देखो, दो तीन चार पाँच और दो सात, इसके बाद में क्या है, साधारण वर्ष है ना, तो यहाँ रिपीट करेगा। यानी कितने वर्ष हो गए देखो अब, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और ग्यारह, यानी <clears throat> ग्यारह वर्ष बाद रिपीट करेगा।
यदि लीप वर्ष के बाद दूसरा वर्ष हो वर्ष हो तो calendar 11 वर्ष बाद रिपीट करेगा, यानी समान calendar 11 वर्ष बाद आएगा। जैसे मैं बोलूं वर्ष 2014 जैसा समान calendar आगे कब आएगा, तो क्या करेंगे, इसमें 11 जोड़ देंगे, क्योंकि लीप वर्ष के बाद दूसरा देखो एक दो, तो यानी 2025, 2025 का calendar 2014 जैसा बिल्कुल सेम होगा। ठीक है भाई। फिर देखो लीप वर्ष के बाद तीसरा हो, यानी ये लीप के बाद पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, लीप वर्ष के बाद तीसरा हो तो देखो ऐड करेंगे एक और दो तीन चार पाँच छः दो आठ, ज़्यादा हो गया ना भाई, सात होता तो फिर देखते आठ नौ दस ग्यारह दो तेरह और एक चौदह, यहाँ पे हुआ भाई। तो यहाँ तक वर्ष देखो कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस और ग्यारह, यानी ये भी ग्यारह वर्ष के बाद ही रिपीट करेगा। यदि लीप वर्ष के बाद तीसरा वर्ष हो, तीसरा वर्ष हो तो calendar ग्यारह वर्ष बाद रिपीट करता है। ठीक है भाई। जैसे मैं बोलूं 2015 जैसा समान calendar आगे कब आएगा, तो कब आएगा भाई, 2026। ठीक है। लीप के बाद पहला वर्ष हो छः जोड़ दो, लीप के बाद दूसरा हो ग्यारह जोड़ दो, छब्बीस जोड़ दो, और खुद लीप वर्ष हो उसका आप निकालेंगे। ठीक है भाई, ये तीन तो आएंगे, उसके बाद लीप, फिर उसके बाद फिर पहला दूसरा तीसरा, ऐसे ही स्टार्ट हो जाएगा। अब देखो भाई लीप वर्ष का calendar तो लीप वर्ष से ही मैच करेगा ना, देखो कितने वर्ष बाद रिपीट करेगा ये, एक बार मैं लिख, लिख लेता हूँ। जैसे ये साधारण वर्ष है, यहाँ लीप लिख लेता हूँ एक बार। ठीक है, एक फिर एक फिर एक, फिर लीप आएगा दो, एक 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 दो, एक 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 दो, क्योंकि साधारण वर्ष में एक दिन एक्स्ट्रा और लीप वर्ष में दो दिन, एक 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 दो, फिर एक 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 दो, ये भाई आपको समझाने के लिए है, ठीक है, वो याद रखने की जरूरत नहीं है, मैं सिर्फ बताता हूँ आपको कैसे आते हैं ये। तो देखो भाई ये लीप वर्ष था यहाँ पे, तो इसमें अतिरिक्त दिन कितने बचे, दो। अब आगे देखो, इसमें जोड़ेंगे तो तीन चार पाँच दो सात, भाई सप्ताह तो कंप्लीट हो गया यहाँ पे, लेकिन अगला वर्ष लीप तो नहीं है ना, लीप तो लीप के साथ ही मैच करेगा, ठीक है, क्योंकि ये 28 फरवरी तक तो इसके साथ चलेगा, लेकिन फिर ये एक बार आगे हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक सात का जीरो हो गया, फिर जोड़ो एक दो तीन दो पाँच छः सात, लेकिन अगला फिर लीप नहीं है, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच छः दो आठ नौ दस ग्यारह तेरह चौदह, फिर लीप नहीं है भाई। तो एक दो दो चार पाँच छः सात, लेकिन अब की बार क्या है, इससे अगला वर्ष लीप है भाई, दो बच रहे ना एक्स्ट्रा, तो ये इससे अगला लीप वर्ष है। तो यहाँ तक काउंट कर लो कितने वर्ष हो गए भाई ये। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस, यानी लीप वर्ष अट्ठाईस वर्षों के बाद रिपीट होता भाई। यदि लीप वर्ष हो, वर्ष हो तो उसमें क्या करेंगे, प्लस अट्ठाईस। ठीक है भाई, समझ पाए? ये आपको समझाने के लिए लिखा है, इनकी कोई जरूरत नहीं थी वैसे, आपको याद ये रखना है। और बनता कैसे है वो मैंने बता दिया। लीप वर्ष के बाद पहला वर्ष हो प्लस छः, इसका मतलब क्या है लीप वर्ष के, जैसे किसी ने पूछ लिया वर्ष दो हज़ार सत्रह जैसा समान calendar आगे कब आएगा, तो देखो इससे लीप वर्ष कब था पहले दो हज़ार सोलह, यानी लीप के बाद ये पहला वर्ष है, तो पहला वर्ष हो तो प्लस छः जोड़ दो भाई, क्या हो जाएगा दो हज़ार तेईस। किसी ने लिख दिया उन्नीस सौ अठानवे जैसा आगे सेम calendar कब आया था, तो इससे पहले लीप वर्ष देखो कब था, छियानवे, तो ये लीप वर्ष के बाद दूसरा वर्ष यानी सत्तानवे और अट्ठानवे दूसरा वर्ष है, तो दूसरे में क्या जोड़ते हैं प्लस ग्यारह, तो इसमें ग्यारह जोड़ दो भाई, अट्ठानवे में ग्यारह जोड़ेंगे तो एक सौ दो हज़ार नौ, ठीक है, यानी दो हज़ार नौ का सेम calendar आया था अट्ठानवे जैसा ही।
इस तरह निकालना है भैया। <clears throat> Leap वर्ष के बाद पहला हो प्लस छः, दूसरा हो ग्यारह, तीसरा हो ग्यारह, खुद लीप वर्ष हो अट्ठाईस। कुछ ज़्यादा याद करने की इसमें ज़रूरत नहीं है, ये मैंने बता दिया आता कैसे है ये, ठीक है। अब क्वेश्चन करते हैं। देखो क्वेश्चन देखो, वर्ष 2011 जैसा समान calendar कौन से वर्ष का होगा? तो देखो ये लीप वर्ष के बाद कौन सा वर्ष है, इससे पहले लीप वर्ष कब था, यानी 2008 को। उसके बाद कौन सा वर्ष है ये, 9 10 11, यानी तीसरा वर्ष है। लीप वर्ष के बाद तीसरा वर्ष है। तीसरा वर्ष हो तो हम क्या करेंगे, उसमें प्लस ग्यारह कर देते हैं वही, तो इसमें ग्यारह जोड़ेंगे, 2011 में 11 वर्ष जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा 2022। आप चेक कर लेना, 2011 में जो 1 जनवरी को वार होगा वही 2022 में मिलेगा, ठीक है भाई। क्वेश्चन नंबर दो, वर्ष 2002 जैसा समान calendar कौन से वर्ष का होगा? तो देखो भाई, इससे पहले लीप वर्ष कब था, 2000, उसके बाद 2001 और 2002, यानी लीप वर्ष के बाद पहला साल, दूसरा साल, ये दूसरा वर्ष है लीप वर्ष के बाद। यदि लीप वर्ष के बाद दूसरा वर्ष हो तो उसमें कितना जोड़ेंगे, प्लस ग्यारह, तो ग्यारह में 2002 में ग्यारह जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा अभी, ग्यारह और दो तेरह, तो ऑप्शन बी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन, वर्ष 2000 जैसा समान calendar कौन से वर्ष का होगा? देखो भाई ये क्या है, लीप वर्ष। लीप वर्ष कितने वर्षों के बाद रिपीट होता है भाई? लीप वर्ष 28 वर्षों के बाद रिपीट होता है, क्योंकि लीप वर्ष लीप वर्ष से ही calendar मैच करेगा। तो देखो इसमें 28 जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, 2028। ऑप्शन, अच्छा ये 2028 लिख लेना भाई, ऑप्शन डी 2028, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार देखो भाई, यदि 29 मार्च 2019 को मंगलवार हो तो आगे कौन से वर्ष में 29 मार्च को मंगलवार होगा? यानी 29 मार्च को मंगलवार होगा। वही सेम बात है भाई, सेम calendar ही पूछना चाह रहा है भाई, 29 मार्च को कौन सा वार होगा, ठीक है। तो calendar को ही पूछना चाह रहा है समान। तो 2019 लीप वर्ष के बाद कौन सा वर्ष है ये, यानी इससे पहले लीप वर्ष 16 का था, फिर 2017, अठारह और दो हज़ार उन्नीस, यानी एक, दो, तीन। लीप वर्ष के बाद तीसरा वर्ष है। जब तीसरा वर्ष हो तो हम उसमें ग्यारह जोड़ देते हैं। दो हज़ार उन्नीस में ग्यारह जोड़ेंगे तो दो हज़ार तीस, यानी ऑप्शन सी दो हज़ार तीस समान calendar होगा दो हज़ार उन्नीस जैसा ही। ठीक है भाई, ये था वर्ष के समान पंचांग ज्ञात करना। ठीक है, अगली वीडियो में हम पढ़ेंगे महीनों के समान पंचांग ज्ञात करना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।